Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग देखेंगे झारखंड मनरेगा में वैकेंसी आया हुआ है। किसमें? झारखंड मनरेगा में। और कौन सा जिला में? godda में वैकेंसी आया हुआ है। चलिए इसका प्रोसेस और डेट हम लोग देख लेते हैं कि क्या क्या है, कैसे भरना है। तो देखिए जो ये स्टार्ट होगा वो फॉर्म भरने का प्रोसेस होगा 19 अक्टूबर 2023 से, ठीक है। इसके बारे में और अधिक जानकारी हम लोग अभी देखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसमें कौन कौन सा पोस्ट है। प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी, तकनीकी सहायक, लेखा सहायक, कंप्यूटर सहायक और ग्राम रोजगार सहायक। टोटल जो पोस्ट है वो कितना है? तो प्रखंड कार्यक्रम पदाधिकारी का टोटल जो है वो है आपका तीन पोस्ट, तकनीकी सहायक का चार पोस्ट है, लेखा सहायक का तीन पोस्ट है और कंप्यूटर सहायक का दो, बाकी ग्राम रोजगार सेवक का है जो तिरपन पोस्ट है। इसका सैलरी कितना होगा? तो लगभग इसका सैलरी जो होगा वो आपका होगा इक्कीस हज़ार, इक्कीस हज़ार से बाईस हज़ार के बीच में आपका ये सैलरी होगा। और ग्राम रोजगार सेवक का करीब करीब बारह हज़ार के आसपास सैलरी आपका होगा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं कि आगे कैसे इसको भरना है। तो देखिए भरने के लिए क्या होना चाहिए आपको, सबसे पहले झार राष्ट्रीयता आपका भारतीय होना चाहिए और झारखंड के आप होने चाहिए। एज देख लेते हैं तो जनरल के आएंगे लोग, उनके लिए पैंतीस वर्ष है। ओ ओबीसी के लिए कितना है? सैंतीस वर्ष है। महिला के लिए जनरल हो कोई भी हो, महिला अगर है तो अड़तीस वर्ष के लिए, और एस सी एस टी के लिए है महिला पुरुष दोनों चालीस वर्ष के लिए है। आगे देखते हैं हम लोग कि क्या क्या है। तो देखिए इसका जो सैलरी होगा हर महीने का वो क्या होगा, प्रखंड कार्य कार्यक्रम पदाधिकारी का तेईस हज़ार, तकनीकी सहायक कनीय अभियंता के समकक्ष उन्नीस हज़ार इसका होगा, लेखा सहायक का चौदह हज़ार तीन सौ होगा, कंप्यूटर सहायक का चौदह हज़ार तीन सौ होगा और ग्राम रोजगार सेवक का ग्यारह हज़ार होगा। मैंने बारह हज़ार बताया था, ठीक है। चलिए अर्हताएँ क्या होंगी देखिए, यानी कि कौन इसको भर सकता है। तो सबसे पहले आपको ग्रेजुएशन में पचपन परसेंट होना चाहिए और आपको जो है इसके अलावा जो है क्या होना चाहिए, एम बी ए होना चाहिए, ठीक है, P G D B A होना चाहिए, P G D B M होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा जो है आप बी सी ए होंगे, आप अगर बी सी ए कर रहे होंगे तो कंप्यूटर ऑनर्स में आपका बी सी ए होना चाहिए, बी एस सी के साथ होगा। इसके अलावा एम सी ए भी होना चाहिए, एम एम एस सी होना चाहिए, कंप्यूटर के समान योग्यता इसको समझा जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं तकनीकी सहायक में क्या चाहिए। तो तकनीकी सहायक में जो अनिवार्य योग्यता है वो बीटेक होना चाहिए या फिर बी होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा तकनीकी सहायक में भी अगर आप बी सी ए है या बी एस सी है, कंप्यूटर बी एस सी है, ठीक है, बी सी ए है, तो ये सब आपको होना चाहिए। एम सी ए भी होना अनिवार्य है। अब देखिए ले, लेखा सहायक पद के लिए क्या अनिवार्यता है, तो आपको जो है बी कॉम होना चाहिए, ठीक है, बी कॉम ऑनर्स होना चाहिए और पचपन परसेंट उसमें होना चाहिए और एम कॉम भी होना चाहिए, तभी आप दे सकेंगे। और इसके अलावा अतिरिक्त योग्यता क्या होना चाहिए, तो अगर है आपके पास तो B C A, M C A, ठीक है, P G D C A या फिर S S C, sorry M S C, M S C भी होना चाहिए इसमें। कंप्यूटर सहायक पद के लिए क्या क्या होना चाहिए, तो बी एस सी ऑनर्स होना चाहिए, बी एस सी कंप्यूटर सामान्य होना चाहिए, B S C, B C A होना चाहिए और सामान्य स्नातक उन्नीस पश्चात P G D C A में उत्तीर्ण होना चाहिए, ठीक है।
ये लोग में कोई भी है सो आवेदन है सो दे सकते हैं। आगे हम लोग देखते हैं, इसके अलावा जो है बीसीए वो है हो गया। अतिरिक्त योग्यता में क्या होना चाहिए, तो संस्थान से किसी भी मान्यता प्राप्त संस्थान से एमसीए होना चाहिए, पीजीडीसीए होना चाहिए, एमएससी होना चाहिए और कंप्यूटर साइंस होना चाहिए। इसके अलावा जो है एमसीए वही चीज़ है, कंप्यूटर साइंस में होना चाहिए। आगे हम लोग देखेंगे ग्राम रोजगार सेवक पद के लिए क्या क्या अनिवार्य योग्यता है। तो किसी भी सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से इंटरमीडिएट इंटर होना चाहिए, मैट्रिक के पश्चात किसी भी ट्रेड में आईटीआई होना चाहिए। अगर आप मैट्रिक किए हैं तो आईटीआई होना चाहिए, अगर आप इंटर किए हैं तो कुछ नहीं है। और आईटीआई के पश्चात इंटरमीडिएट के पश्चात के समतुल्य समझा जाएगा, आईटीआई का जो मार्क्स है इंटर के ही बराबर समझा जाएगा। इसके अलावा कौन सा योग्यता होना चाहिए, तो आप सरकारी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय संस्थान से किसी भी संकाय स्नातक हो गया, सामान्य स्नातक बीसीए, किसी भी स्नातक स्नातकोत्तर यानी कि पीजी, पीजीडीसीए, पीजीडीबीए, ठीक है, पीजीडीआर की अतिरिक्त योग्यता होनी चाहिए। स्नातक प्रतिष्ठा में, ठीक है, ये सब आपका होना चाहिए। चलिए देखते हैं अब क्या क्या शर्त है। ये जो होगा, ये होगा, ये जो होगा संविदा पर होगा। किस पे? संविदा पर, यानी कि कॉन्ट्रैक्चुअल होगा और हर साल इसको बढ़ाया जाएगा अगर आप कार्य में अपने सही रहे तो, ठीक है। अगले एक वर्ष के लिए इसको बढ़ाया जाएगा। अब देखिए आरक्षण का लाभ कौन कौन ले सकता है, तो देखिए आरक्षण का लाभ वे सभी लोग दे, दे सकते हैं जो उसके काबिल होंगे। आरक्षण का जो डेट है वो आपका कोई भी सर्टिफिकेट होना चाहिए, एससी का या एसटी का या ओबी, ओबीसी का या ईडब्ल्यूएस का, ठीक है। तो ये सारा सर्टिफिकेट जो होना चाहिए पच्चीस दो दो हज़ार उन्नीस के बाद का होना चाहिए, ठीक है। आगे हम लोग देख लेंगे जो यहाँ के, देखिए जो राज्य के बाहर के आरक्षित अभ्यर्थी के आरक्षण की सुविधा नहीं दी जाएगी, उस जो यहाँ के राज्य के बाहर है उनको आरक्षण की सुविधा नहीं दी जाएगी। मे, मेधा सूची तैयार होगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, मेधा सूची के बाद आपका एग्जाम होगा, इंटरव्यू होगा, ठीक है। और उसके बाद है सो आपका फाइनल है सो ये बनेगा, मेरिट बनेगा, उसके बाद आपका ये लिया जाएगा ज्वाइनिंग। अब देखिए आवेदन कैसे जमा करना है वो सारा डिटेल। आवेदन के साथ साथ सभी प्रकार के शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र, ठीक है, स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति, मतलब कि आप जितना भी सर्टिफिकेट जमा करेंगे वो आपको छाया उसका जेरोक्स करना है और सभी में आपका साइन होना चाहिए, ठीक है। यही हो गया स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति। और आयु सीमा जो है वो रहेगा, ठीक है, और मैट्रिक का प्रमाण पत्र आयु सीमा को माना जाएगा। इसके अलावा देख लेते हैं ये जो होगा वो ऑफलाइन होगा, ठीक है, ये जो होगा ऑफलाइन होगा, आवेदन जो है ऑफलाइन कर सकते हैं। स्वहस्ताक्षरित फोटो विगत छः माह का आवेदन प्रारूप पर, ठीक है, तो स्व मतलब कि सेल्फ अटेस्टेड फोटो होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए क्या है, आवेदक के एक से अधिक पदों के लिए आवेदन समर्पित कर सकते हैं, इसके लिए प्रत्येक पद का अलग अलग आवेदन प्राप्त समर्पित करना होगा। देखिए अगर एक लोग है तो एक से अधिक पद जो भी है, आप जैसे कि ये, ये पद आया हुआ है, ठीक है, ये सभी पद है, ये सभी पद है, तो इसके लिए आप सभी के लिए कर सकते हैं, लेकिन आपको आवेदन है सो अलग अलग करना होगा सभी के लिए। अब आगे हम लोग देखते हैं कि और क्या क्या हम लोग करना होगा। जो भी है, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, आर्थिक ई डब्ल्यू एस होना चाहिए, ठीक है। और आवेदन पत्र जो है वो चार तारीख ग्यारहवा महीना पाँच बजे तक देखिए आपको जमा करना होगा। कहाँ पर? स्पीड पोस्ट के माध्यम से करना होगा, ठीक है।
चार तारीख यानी कि चार नवंबर 2023 के अपराह्न, ठीक है, पाँच बजे तक ही आपका पता कहाँ होगा, उप विकास आयुक्त सह अतिरिक्त जिला कार्यक्रम समन्वयक godda के पदनाम से निबंधित डाक द्वारा इस पते पर आप है सो आपको डाक करना है पिन कोड के समेत, ठीक है। और आवेदन के ऊपर जो है उसमें लिफाफा के ऊपर आवेदित पद का नाम साफ अक्षरों में लिखा होना चाहिए। आपका प्रमाण पत्र होना चाहिए, उसमें एक आधार कार्ड या मतदान पहचान पत्र। विज्ञापन हेतु किसी भी तरह का सूचना पाने के लिए आपको Godda dot N I C dot in से आपको मिल जाएगा। आप ये वाला नोटिफिकेशन भी वहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। एक जो है आपको करना होगा शपथ पत्र, इसमें डालना होगा, ठीक है, शपथ पत्र। ये जो क्या होगा, इसका मैं नमूना जो है, ठीक है, वो मैं आपको किस में दे दूंगा, Telegram channel पर, ठीक है, Telegram channel पे, और उसका लिंक जो होगा वो मेरे डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। इन सबों के साथ एक शपथ पत्र डालना अनिवार्य है, ठीक है, आपको एक डालना ही होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। यहीं पर जो था, जो भी प्रोसेस था वो ख़त्म हो गया है, ठीक है। तो आपको जो भी किसी तरह का इंक्वायरी होगा, क्वेश्चन पूछना होगा तो आप कमेंट कर करके पूछे हमसे, ठीक है, और मैं इसका जवाब बता दूंगा कैसे भरना है, क्या करना है। इस नोटिफिकेशन को, इस फॉर्म को डालने के लिए जो भी प्रोसेस होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप इसको नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे Telegram channel से। Telegram channel का लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और अगर वहाँ से अगर डाउनलोड करना नहीं चाहते हैं तो आप W W W dot Godda dot N I C dot in से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं नोटिफिकेशन को, और सारा पढ़ सकते हैं। इसके अलावा शपथ पत्र होगा, उसका भी नमूना आपको मिल जाएगा, ठीक है, मेरे Telegram channel पर, उसको भरना अनिवार्य है, ठीक है, शपथ पत्र भी, ठीक है दोस्तों। इसी के साथ कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताएंगे, और इसी तरह के जॉब अपडेट्स पाने के लिए, किसके लिए, जॉब अपडेट पाने के लिए हमें सब्सक्राइब करेंगे। क्या करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। जय हिंद दोस्तों, जय भारत।